Pocket Diary Hindi Kahaniya.
कहानी शुरू होने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि हम हर बार आपके लिए एक नई स्टोरी लेकर आते हैं। एक बार की बात है, एक छोटे से शहर में एक परिवार रहता था, जिसमें रमेश और उसकी माँ बेहद खुशी से जीवन व्यतीत कर रहे थे। रमेश ऑटो चलाता था और उससे जो भी आमदनी होती थी, माँ बेटा खुशी खुशी उससे गुजारा करते थे। एक दिन उसकी मौसी रमेश के घर आई। उसने रमेश की माँ से रमेश के शादी की बात की, जिसे सुनकर माँ बहुत खुश हो गई। अब रमेश के लिए एक अच्छी लड़की की तलाश शुरू हो गई। कुछ ही दिनों में रमेश की मौसी को रूपा नाम की एक लड़की मिली,
जो दिखने में भी बहुत खूबसूरत थी।
रमेश को भी रूपा बहुत पसंद आई और दोनों ने शादी कर ली। शादी के बाद कुछ दिन बेहद खुशी से बीते, लेकिन रमेश और उसकी माँ को रूपा के बारे में यह नहीं पता था कि रूपा कितनी लालची लड़की है। रूपा ने शादी के कुछ दिनों बाद ही अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया था। वो महीने में कई बार किटी पार्टी जैसे समारोह में जाने लगी, जिसके लिए रूपा हर पार्टी में नए कपड़े और कीमती जेवर पहनती थी। जब रूपा के नए गहने और कपड़े खत्म हो जाते थे, तब रूपा अपने पति की कमाई से नए कपड़े और गहने खरीद लेती थी, जिससे रमेश के घर में झगड़ा शुरू हो गया। कई बार ऐसा होता कि महीने का राशन लाने के लिए भी जो पैसे होते थे, उन पैसों से रूपा अपने लिए कपड़े और गहने खरीद लेती थी। एक दिन रमेश ने कहा, रूपा, अपने नए कपड़े और गहने खरीदने में इतना पैसा बर्बाद करने का क्या फ़ायदा है? आपको सोचना चाहिए कि आपके पति की इतनी कमाई नहीं है कि आप एक महीने में दस बार किटी पार्टी में जाने के लिए नए नए आभूषण खरीदे और खर्च करें। ये सुनकर रूपा को गुस्सा आया। वो गुस्से से लाल हो गई और रमेश से कहने लगी, तुम हमेशा मुझसे कहते रहते हो, कभी भी तुम ज़्यादा कमाने के बारे में नहीं सोचते। यदि तुम ज़्यादा ऑटो रिक्शा चलाते तो ज़्यादा कमाई होती और आज मैं आराम से नए नए कपड़े पहन सकती थी। ये कहकर रूपा अपनी सास के पास गई और कही, माँ जी, जो गहने आपके पास है मुझे दे दो, मैं इसे पहनकर पार्टी में जाऊंगी।
रमेश की माँ ने पूरी बात सुनने के बाद कहा, पुराने ज़माने में सभी बहुएं अपने जेवर सास को देती थी, लेकिन तुम मुझसे गहने मांग रही हो। रूपा ने कहा, तुम गहनों का क्या करोगी, मुझे दे दो। अंत में रमेश की माँ ने भी अपने सारे गहने रूपा को दे दिए और रूपा उन गहनों को पहनकर पार्टी में चली गई। इधर रूपा के जाने के कुछ देर बाद ही घर में रमेश की मौसी आ गई। उसने रमेश की माँ से रूपा के बारे में पूछा तो माँ ने रूपा के बारे में सारी बातें बताई। ये बातें सुनकर मौसी ने रूपा को सबक सिखाने का सोचा। रूपा की सास भी इस खेल में शामिल हो गई। रमेश की चाची घर का सारा राशन और सामान अपने घर ले गई और थोड़ी देर में अपने सारे गहने और नए कपड़े ले आई। गहने और कपड़े लाकर उन चीज़ों को घर की अलमारी और कुछ रसोई में रख दिया और अपने घर जाने लगी। जाते समय रूपा की सास ने कहा, जब रूपा घर आएगी तो ये जेवर देखकर वो तुमसे कुछ पूछेगी, तुम उसका अच्छे से जवाब देना। उसके कुछ समय बाद ही रूपा किटी पार्टी से घर आ गई और अपनी अलमारी में सभी नए गहनों को देखकर बहुत खुश हुई। लेकिन शाम को जब रूपा रसोई में खाना बनाने गई तो उसे फिर से राशन के डिब्बे में नए गहने मिले, जिसे पाके रूपा की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। लेकिन जब रूपा ने किचन के राशन की तलाशी की तो उसे कुछ नहीं मिला, जिससे वो परेशान हो गई और अपनी सास के पास गई और पूछा, माँ जी, किचन का राशन कहाँ गया? तब सास ने कहा, बहू, आपको गहने और कपड़े सबसे ज़्यादा पसंद है, इसलिए आज मैंने घर का सारा राशन और सामान बेचकर आपके लिए नए नए गहने और कपड़े लाए हैं। अब आप इसे पहन सकती हो और पार्टी में जा सकती हो। ये सुनकर रूपा ने कहा, ठीक है, मगर खाने के बिना मैं गहने और कपड़ों का क्या करूँगी? तो सास ने फिर जवाब दिया, अब खाना खाने की क्या ज़रूरत है, तुम्हें अपने सबसे प्यारी चीज़ मिल गई है, तुम्हें इसमें खुश होना चाहिए। ये सुनकर रूपा को अपनी हरकत पर पछतावा होने लगा। तभी रमेश की मौसी भी आ गई। उन्होंने ये भी कहा कि ये सब मैंने आपको समझाने के लिए किया है। केवल नए कपड़े और आभूषण ज़रूरी नहीं है, इसके अलावा दुनिया में भी बहुत कुछ होता है और अगर आपको नए कपड़े गहने पहनने का इतना ही शौक है तो आप खुद क्यों नहीं कमाते और उस पैसे से ये सारी चीज़ें खरीद लेते।
सारी बातें सुनने के बाद रूपा को अब सब कुछ समझ में आ गया और अब से उसने फिर कभी ऐसा नहीं किया और अपने पति के कमाए हुए पैसों में खुशी खुशी रहने लगी।